स्वागत है दोस्तों आपका I T study team पर। आज हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं कक्षा बारहवीं का है दोस्तों, इतिहास का मासिक आकलन लेकर आ चुके हैं अगस्त माह का 2022 का। पूर्णांक रहेगा आपका 25 नंबर का, समय रहेगा आपके पास 45 मिनट, ठीक है। और दोस्तों मैंने आपको class12th के रसायन शास्त्र का करवा दिया है मासिक आकलन, जीव विज्ञान का मासिक आकलन करवा दिया है, भौतिक शास्त्र का मासिक आकलन करवा दिया है और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इतिहास का मासिक आकलन, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए करवा का हिंदी का मासिक आकलन, नेक्स्ट वीडियो में आप करवाऊंगी इंग्लिश का मासिक आकलन, ठीक है। तो यदि दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल सके। इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ class12th के इतिहास का मासिक आकलन का फुल सॉल्यूशन, ठीक है, आंसर के साथ। चलो स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज की वीडियो को। यहाँ पे आपको निर्देश दिया गया है, प्रश्न क्रमांक 1 से 5 तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न, शब्द सीमा रहेगी आपकी 20 से 30 शब्द, ठीक है। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, पुरातत्व का अर्थ बताइए। पुरातत्व का अर्थ बताइए, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वह माध्यम अथवा साधन जिसके द्वारा हमारे अतीत अथवा इतिहास के बारे में, इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, उसे क्या कहते हैं, पुरातत्व कहते हैं, ठीक है। ये पुरातत्व का अर्थ है दोस्तों, उसे पुरातत्व कहते हैं। ये फर्स्ट वाले का आंसर हो गया है आपका। वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखिएगा और अच्छे से कर लीजिएगा। यह क्वेश्चन आपको त्रैमासिक पेपर के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, त्रैमासिक के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। त्रैमासिक पेपर के लिए वेरी हेल्पफुल क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए। अब आता है आपका सेकंड क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की मोहरें किस पत्थर से बनी होती हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सेलखड़ी नामक पत्थर से, ठीक है। ये सेकंड नंबर का आंसर हो जाएगा आपका। और थर्ड नंबर पर क्वेश्चन दिया गया है, स्त्री धन क्या है? स्त्री धन क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, इसका आंसर है आपका महिलाओं को शादी से पहले, शादी के समय, बच्चे के जन्म के समय और विधवा होने के दौरान जो चीज़ें तोहफे में मिलती हैं वह सभी स्त्री धन है, ठीक है। यह तीसरे वाले का आंसर हो जाएगा। अब आता है आपका question number 4। Question number 4 दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 4 पे है, महाभारत में श्लोकों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 1 लाख, ठीक है। ये महाभारत में श्लोकों की संख्या है 1 लाख।
अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, जिन शब्द का आशय क्या है? जिन शब्द का आशय क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा विजेता, ठीक है, क्या है? विजेता। और अगला निर्देश दिया गया है प्रश्न क्रमांक छः एवं सात लघु उत्तरीय प्रश्न है, इनकी शब्द सीमा है आपकी सौ शब्दों में लिखना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन दो क्वेश्चन है, आपको तीन तीन नंबर के दिए गए हैं, छठवां और सातवां। छठवां क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता में शवाधानों की मुख्य विशेषताएं लिखिए। मुख्य विशेषताएं लिखिए। तो मैं इसका आंसर आपको बता देती हूँ। तो आता है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है दोस्तों ये, सिंधु सभ्यता में शवदानों की प्रमुख विशेषताएं बताइए। ये क्वेश्चन तीन नंबर का है, तो अपन इसमें तीन विशेषताएं देखेंगे। फर्स्ट दी गई है पूर्ण समाधिकरण, सेकंड है आंशिक समाधिकरण और तीसरा है दाह संस्कार। तो पहली को पढ़ते हैं डिटेल में और अच्छे से आपको इसी प्रकार लिखना है जैसे कि मैंने आपको इसमें लिखकर बताया है। पूर्ण समाधिकरण क्या होता है? इस प्रकार के शवदानों में शवों को उत्तर दक्षिण दिशा में रखकर उनके उपयोग की अनेक वस्तुएं जैसे मृतभांड, सीसा, कंघी आदि दफना दी जाती हैं, ठीक है। अगला है आंशिक समाधिकरण। इस प्रकार के शवदानों में सबको पहले खुला छोड़ दिया जाता था, फिर उसके कुछ हिस्से को दफना दिया जाता था। अगला है दाह संस्कार, इसमें शवों को जला दिया जाता था, ठीक है। अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर सातवां। क्वेश्चन नंबर सात है, हड़प्पाई लिपि की तीन विशेषताएं लिखिए, ठीक है। तो इसकी तीन विशेषताएं देखते हैं। अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर सात पर, हड़प्पा लिपि की विशेषताएं लिखिए। ये क्वेश्चन तीन नंबर का है, तो इसमें तीन विशेषताएं देखेंगे। पहली है, हड़प्पाई मोहरों पर लिखी पंक्ति मालिक के नाम पर, मालिक के नाम व पदवी को दर्शाता है। सेकंड है, हड़प्पा लिपि वर्णमालीय नहीं थी बल्कि चित्रमय थी। तीसरी है, यह संभवतः दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी क्योंकि कुछ मोहरों पर दाईं ओर चौड़ा अंतराल है जबकि बाईं ओर संकुचित है, ठीक है। ये आपका सातवां वाला आंसर कंप्लीट होता है। ये आपको निर्देश दिया गया प्रश्न क्रमांक आठ, कुल छह अंक का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। शब्द सीमा दी गई है आपको ढाई सौ शब्दों में लिखना है। इसे आंतरिक विकल्प दिया गया है, अथवा में क्वेश्चन भी दिया गया है। इसके छह नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों। ये आपका प्रश्न दिया गया है, ये आपका प्रश्न दिया गया है क्वेश्चन नंबर आठ, गुप्त काल के शासन व्यवस्था का वर्णन कीजिए। गुप्त काल के शासन व्यवस्था का वर्णन कीजिए। और इसका अधवा वाला क्वेश्चन दिया गया है आपको, और इसका अधवा वाला क्वेश्चन दिया गया है, भारत के मानचित्र पर निम्न स्थलों को अंकित करें। तो आपको ये स्थल दिए गए हैं, ठीक है। यदि आपको ये अधवा वाला करना है तो आप इसको भी पढ़ लीजिएगा अच्छे से, पेपर में आपको मिल सकता है, लेकिन हम आपको गुप्त काल वाला करवा देते हैं, ठीक है। ये उसका आंसर है क्वेश्चन नंबर आठवें का।
तो ये आंसर आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आठवें का आंसर है दोस्तों ये, गुप्त शासकों ने केंद्र और प्रांत दोनों में एक कुशल प्रशासकीय प्रणाली स्थापित की हुई थी। केंद्रीय सरकार में मंत्री होते थे। केंद्रीय सरकार का ढांचा और अधिकारी ढांचा और अधिकारियों को पदवियां मौर्य शासन प्रणाली की तरह दी जाती थी, शासन प्रणाली की तरह थी। गुप्त साम्राज्य अलग अलग कई छोटी इकाइयों में बटा हुआ था। सबसे बड़ी इकाई को सबसे बड़ी इकाई को देश कहा जाता था। देश का की सरकार को यहाँ पे वो वाला शक्ल लेना है, देश, ठीक है, देश, ठीक है, देश की सरकार को यहाँ पे भी ये वाला शक्ल है, देश की सरकार को अलग नामों से पुकारा जाता था, जैसे कि उप-, उपारिक और भौमिक प्रांत छोटी छोटी इकाइयों में विभाजित थे, जिसे जिसे मुक्ति कहा जाता था। मुक्ति फिर छोटी छोटी इकाइयों और जिलों में विभाजित थे, जिन्हें विषय कहा जाता था। हर हर जिला हर जिला बहुत से गांवों में विभक्त होता था, जिन्हें ग्राम कहा जाता था। गांव के मुखिया को प्रमा-, प्रामायक प्रामायक कहा जाता था। उसकी मदद के लिए उसकी मदद के लिए गांव की परिषद होती थी। छोटे नगरों का प्रशासन पुरपाल पुरपाल चलाते थे। ठीक है, ये आपके आठवें का आंसर हो चुका है दोस्तों। इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। यह आपको त्रैमासिक पेपर के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ठीक है, चलो अब देखते हैं आपको आगे दिया गया है, ये निर्देश दिया गया है। प्रश्न क्रमांक नवा निबंधात्मक प्रश्न है, कुल आठ अंक का है। शब्द सीमा दी गई आपको 400 से लेके 500 तक। ठीक है, तो इसमें आंतरिक विकल्प दिया गया है। क्वेश्चन दिया गया आपको, मनुस्मृति में विवाह के कितने प्रकारों का वर्णन है, विस्तार से लिखिए। और अथवा में क्वेश्चन दिया गया है आपको, हड़प्पा सभ्यता की कृषि प्रौद्योगिकी के मुख्य पक्ष कौन कौन से हैं, कौन कौन से थे, वर्णन कीजिए। ठीक है, अपन मनुस्मृति में विवाह के कितने प्रकार का वर्णन कर लेंगे। ये आपको नब्बे का आंसर दिया गया है। मनुस्मृति में आठ प्रकार के विवाह बताए गए हैं। तो आपका पहला नंबर का दिया गया है, तो इसमें पहला दिया गया है ब्रह्म विवाह। इसमें कन्या का पिता सब प्रकार से सहयोग वर तथा उसके परिजनों को अपने घर बुलाकर विधि विधान से अपनी कन्या का कन्यादान करके विवाह करता था। और सेकंड प्रकार है, यही यह वही ब्रह्म विवाह की ही तरह है, परंतु इसमें कन्या का पिता यज्ञ करने वाले वर को ढूंढकर उसे अपनी कन्या का दान करता था। ठीक है, थर्ड नंबर पे दिया गया है आर्ष। अगला है आर्स विवाह का यह प्रकार कुछ आदिवासी जातियों में प्रचलित है, जहाँ कन्या का पिता अपनी बेटी से विवाह करने के इच्छुक व्यक्ति से गायें लेकर विवाह करता था। प्रजापत्य यह भी ब्रह्म यह भी ब्राह्मण विवाह के ही समान है। इसमें कन्या का पिता वर को अपनी कन्या दान करते हुए, अपनी कन्या का दान करते हुए सुख पूर्वक वैवाहिक जीवन जीने का आशीर्वाद देता है। और फोर नंबर पे है गंधर्व विवाह। जब एक स्त्री तथा पुरुष, जब एक स्त्री तथा एक पुरुष आपस में आकर्षित होकर बिना किसी धार्मिक रीति रिवाजों का पालन करते हुए विवाह कर लेते हैं, उसे गंधर्व विवाह कहा जाता है। ठीक है, इसमें आठ प्रकार होते हैं, चार प्रकार मैंने आपको ये बता दी है और चार प्रकार और आप ये हैं, इनको भी पढ़ लीजिएगा। आपका असुर विवाह। यदि वर पक्ष विवाह करने के लिए कन्या के परिजनों को धन देकर या किसी से धन से खरीद कर कन्या से विवाह करे तो उसे असुर विवाह कहा जाता है। अगला है राक्षस विवाह। यदि किसी कन्या तथा उसके परिवार की सहमति के बिना उस बिना ही उसका अपहरण कर उससे जबरन विवाह करना राक्षस विवाह माना जाता है। इसमें प्रेम और आकर्षण के बजाय पुरुष की शारीरिक सुख पाने की कामना कार्य करती है। अगला है पैशाच विवाह। विवाह के सभी प्रकारों में इसे निकृष्टतम निकृष्टतम माना है, माना जाता है। इसमें निद्रामग्न इसमें निद्रामग्न, बेहोश या स्वयं की रक्षा करने में अक्षम कन्या से जबरन बलात्कार कर उसे विवाह के लिए मजबूर किया जाता है। यह पैशाच विवाह कहला माना जाता है। ठीक है, ये नब्बे का आंसर हो चुका है दोस्तों। आई होप आप सभी लोगों को ये अच्छे से समझ में आ गया हो दोस्तों। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन इसी प्रकार मिलता रहे। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।